Assalamualaikum Dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तो हम लोग खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में हम कुछ ज़रूरी खबर जो आ रही है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को भी इसे लाइक कर दें। जो दोस्त चैनल पर नए हैं, अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं। सबसे पहली खबर आप लोगों के साथ शेयर कर दें कि सऊदी अरबियन एयरलाइंस के आधिकारिक प्रवक्ता अब्दुल्ला अल जहरानी ने कहा है कि सऊदी अरब का फ़्लाइट का टिकट लेने पर आपको वीजे की सर्विस भी दी जाएगी और ये सुविधा जल्द ही शुरू की जाने वाली है। जी हाँ तो जो लोग सऊदी अरब आने वाली जो फ़्लाइटें हैं उनका जो भी बंदा टिकट लेगा उनको छियानवे घंटे का यानी चार दिन का वीज़ा जो है वो दिया जाएगा। जो आपका फ़्लाइट का टिकट है वो एक तरीके से कह सकते हैं कि वो एक वीज़ा भी रहेगा सऊदी अरबिया का, छियानवे घंटे का चार दिन का वीज़ा भी आपको दिया जाएगा। तो ये सर्विस बताया ये जा रहा है कि जल्द ही शुरू किया जाने वाला है और बताया ये जा रहा है कि जो लोग भी जो सऊदी अरबिया फ़्लाइट का टिकट लेंगे उनको छियानवे घंटे का जो वीज़ा दिया जाएगा उस पर वो सऊदी अरबिया आ सकते हैं, चार दिन तक सऊदी अरब के अंदर रह सकते हैं, किसी भी शहर में घूम फिर सकते हैं, उम्रा कर सकते हैं, ज़ियारत कर सकते हैं, हर तरह की उनको फैसिलिटी जो है वो दी जाएगी। तो एक अच्छी सर्विस जो है, अच्छा कानून जो है वो सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से शुरू किया जाने वाला है। जो लोग भी सऊदी अरबिया का फ़्लाइट का टिकट लेंगे, यानी जो फ़्लाइटें सऊदी अरबिया आती हैं उन फ़्लाइटों का अगर आप टिकट लेते हैं तो आपको ये सर्विस जो है वो दी जाएगी, ये फैसिलिटी ये फैसिलिटी आपको दी जाएगी। बताया गया है कि इसका मकसद सऊदी अरब का जो ट्वेंटी थर्टी का विजन है उसके तहत ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो सऊदी अरबिया का सफ़र कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट जो है वो सऊदी अरबिया आ सकें, उसी मकसद से ये नई सर्विस जो है वो शुरू की जा रही है। तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वैसे तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा सिस्टम जो है वो सऊदी गवर्नमेंट शुरू करने जा रही है, तो आप क्या कहते हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब की मक्का क्रिमिनल कोर्ट ने एक पेट्रोल पेट्रोल पंप के ठेकेदार और वहां पर काम करने वाले कर्मचारियों को मिलावटी पेट्रोल बेचने के आरोप में कसूरवार ठहराया है। और बताया गया है कि इस पर जो ठेकेदार था यानी जो पेट्रोल स्टेशन का मालिक था और जो वहां पर काम करने वाले गैर मुल्की कर्मचारी थे उनके ऊपर जुर्माना लगाया गया है और पेट्रोल स्टेशन को पंद्रह दिन के लिए सील भी कर दिया गया है। जबकि यहाँ पर यह भी कहा गया है कि यानी जो कोर्ट था, कोर्ट की तरफ से ये भी ऑर्डर दिया गया है कि जो पेट्रोल वो गाड़ियों में डाल रहे थे और जिनकी गाड़ियां ख़राब हुई हैं उनका जो मरम्मत का काम है, जो सर्विसिंग का काम है वो पूरा पैसा जो है वो पेट्रोल स्टेशन का जो ठेकेदार है और जो कर्मचारी होंगे वो अदा करेंगे। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि सऊदी सिविल एविएशन डिपार्टमेंट ने कहा है कि दिसंबर 2022 के दौरान प्रदर्शन के मामले में जद्दा का King Abdul Aziz international airport Saudi Arab के तमाम एयरपोर्टों में टॉप पर रहा है। दोस्तों 2022 में दिसंबर के महीने के दौरान सबसे अच्छी सर्विस जो है वो जद्दा एयरपोर्ट ने दी है। सबसे अच्छा परफॉर्मेंस जो है वो जद्दा एयरपोर्ट से आया है, ऐसी यहाँ पर रिपोर्ट में बताया गया है। जबकि दूसरे नंबर पर जो है वो रियाद रहा है। तो दिसंबर के महीने में सबसे अच्छी सर्विस जो है जद्दा एयरपोर्ट की तरफ से दी गई है, जो कि सऊदी अरबिया के तमाम एयरपोर्टों में से टॉप पर रहा है। दूसरे नंबर पर जो है वो रियाद रहा है। इसके साथ अगली अपडेट यह है कि सऊदी अरबिया के अंदर जैसा कि आपको पता है कि सौडाइजेशन का जो सिलसिला है वो लगातार जारी है और सऊदी नागरिकों को अलग अलग सेक्टर में रोजगार दिया जा रहा है। तो आपको बता दें कि यहाँ पर सऊदी गवर्नमेंट जो है सऊदी नागरिकों को काम भी सिखा रही है, यानी जिन सेक्टर में सौडाइजेशन किया जा रहा है उन सेक्टरों में सऊदी गवर्नमेंट काम कर सकें, उनको इस बारे में तालीम भी दी जा रही है और सऊदी गवर्नमेंट अपने खर्च पर सऊदी नागरिकों को जो है वो तमाम तरह की तालीम दे रही है, तमाम तरह के काम जो है वो सिखा रही है। और साथ में जो सऊदी नागरिक किसी तरह का कोई बिजनेस करना चाहते हैं उनको सऊदी गवर्नमेंट सब्सिडी भी दे रही है। जी हाँ तो सब्सिडी भी सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से सऊदी नागरिकों को जो है वो दिया जा रहा है। तो सऊदी नागरिकों को इस वक्त काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट जो है वो सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से दी, दी सऊदी गवर्नमेंट जो है वो कर रही है, ताकि सऊदी नागरिक ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो अलग अलग सेक्टर में काम कर सकें और अलग अलग सेक्टर में अपना योगदान दे सकें। दोस्तों ये थी आज की सऊदी अरबिया कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं और जो दोस्त चैनल पर नए हैं, अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक अपना ख्याल रखें। खुदा।